हलो दियर स्टुडेंट्स, स्वागत है आपका ग्यानदूत कारिक्रम में, जो किया जित किया जा रहा है, कॉलेश शिक्षा विभाग राजस्थान त्वारा, इस कारिक्रम के अंतरगत, आज मैं डॉक्टर विनीत आरोडा आपके सामने, आज हम बात करेंगे स्टुडेंट् प्रेक्टिकल प्राबलम्स ऑफ फोरफीचर ऑफ शियर्स, यानि आज हम फोरफीचर से रिलेटेड क्या प्राक्टिकल प्राबलम रहती है, उस पर हम बात करने जा रहे हैं, तो चलते हैं, डियर स्टूडेंट्स, लेकिन उससे पहले, फोरफीचर अंड री इशु ऑफ श से रिलेटेड ग्यानदोच चैनल पर ही मेरा वीडियो है जिसका लिंक मैंने आपको दिया है उस लिंक पर आप क्लिक करके पहले उस पूरे वीडियो को समझें इसके कंसेप्चुल फॉर्मिट को समझें कैसे एंट्रीज की जाती है जब शेयर का फोर फीचर किया जाता है तो ऐसी कंडिशन में गाईज मैं आज आपके सामने फोर फीचर ऑफ शेयर से रिलेटेड प्रैक्टिकल प्रॉब्लम एक क्योशन में आपके सामने लूँगी यह क्योशन कुछ इस तरह से इसमें कहा गया है कि भासकर लिमिटेड ने चार लाख एक्विटी शेयर इशू किये हैं दस रुपे वाले जो की दो रुपे प्रीमियम पर अविलिबल है अप्लिकेशन पर तीन रुपे अलोटमेंट पर साढ़े चार रुपे जो की प्रीमियम के साथ है दो रुपे के प्रीमियम के साथ है उसी तरह से first call पर धाई रुपे और second call पर जो भी amount बच्चा हुआ है balancing figure पर हम देखेंगे कि कितना amount लिया जा रहा है आपको कहा गया है कि 5,20,000 shares के लिए application received हुई है तो हम over subscription की condition पर है 4,000 shares issue किये है और 5,20,000 shares के लिए subscription मिला है now guys आवंटन किस तरह से किया गया है allotment जो किया गया है वो कहा गया है कि 4,80,000 shares तो pro-rata allotment कर दिये जाए और 40,000 shares जो है उनको reject कर दिया जाए refund कर दिया जाए साथ ही management ये decision ले रहा है कि application पर जो access amount मिला है वो access amount का समायों जन कर दिया जाए केवल allotment तक यानि access amount हमारे पास यदि है तो उसे केवल और केवल allotment तक ही करना है क्योंकि हम यहाँ देख रहे हैं कि हमारे पास बहुत जादा amount नहीं है तो इसका आवंटन तक ही होगा तो इसलिए हम यहाँ पर केवल allotment तक ही अपना access amount का settlement करेंगे आगे आपको कहा गया है कि श्री सुर्य यानि एक shareholder है जिसके पास 1000 shares allot किये गए है ऐसे 1000 shares ने क्या किया है अपने आवंटन के साथ ही first call का भी payment कर दिया है देखे call in advance की condition आपके सामने यहाँ पर आ गई है किन्तु अंतिम मांग राशी का भुपतान नहीं किया इसका मतलब यह है कि second call का payment नहीं किया गया है now other information में और भी given है कि श्री चंद यानि चंद जिसके पास 2000 shares hold करके रखे हैं उसने दोनों ही मांगो का भुपतान नहीं किया यानि first call और second call दोनों का ही payment उसने नहीं किया है और last में एक और बात कही है कि सूश्री तारा जिसके पास 400 shares थे उसने second call का भुपतान नहीं किया है तो guys यह कुल मिला कर call in advance और call in area की condition के साथ हमने काम किया है और कहा है कि सारे कि सारे shares को four feature कर लिया गया है company ने सारे shirts को आप four feature कर लिया गया है आपको आउशिक journal entries देनी है तो guys किस तरह से काम होगा देखते हैं सबसे पहले पूरे ही question की हम एक report आपके सामने रखते हैं पूरे ही question को किस तरह से यहाँ पर solve किया जाएगा लेकिन इस पूरे question की क्या report है यह मैं आपके सामने रखती हूँ तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर कितने shares issue किये गए हैं दस रुपे वाले चार लाक shares issue किये गए हैं और इन पर दो रुपे security premium भी है तो दो रुपे security premium के साथ चार लाक shares issue किये जा रहे हैं दस रुपे की rate पर application पर तीन रुपे allotment पर चार रुपे पचास पैसे मांगे गए हैं लेकिन यहाँ पर यह allotment जो है वो धाई रुपीस की rate से है मैं फिर से continue कर रही हूँ यहाँ पर जो allotment है वो धाई रुपीस की rate पर है और दो रुपे इसमें premium शामिल है इसी तरह से बात करें तो first call की first call पर धाई रुपे मांगे गए है ऐसा कहा गया है और second call पर जो बात की जा रही है वो second call पर balancing figure कहा गया है कि बचा हुआ जो भी amount है वो हमारा second call पर होगा तो देखे हमारे पास total share amount है 10 रुपे और 2 रुपे तो ऐसी condition में 12 रुपे का हमारा share amount है total हमारे पास 4 plus 3, 7, 7, 8, 9, 9 and 10 तो इस तरह से 2 रुपे का हमारा second call का amount होगा तो गाइस इस तरह से ये एक condition तो हमारी जो question में given है वो हमने देख ली है now allotment की बात कर लेते हैं total 5, 20,000 shares हमें received हुए है और हमारे पास 4,000,000 shares ही है यानि हमारे पास applied share तो 5,000,000 है और हमारे पास allotment जो हमें करना है वो 4,000,000 shares का ही करना है तो गाइस देखे किस तरह से यहाँ पर काम होगा आपको 2 conditions question में दी है कि 40,000 shareholders है उनको तो कुछ नहीं देना है उनको हमें refund कर देना है तो हम यहाँ पर refund की condition refund के लिए journal entry करेंगे तो देखे अब हमारे पास क्या बचा है 4,80,000 और यहाँ पर हमारे पास 4,000 shares बचे है अब कहा है कि 4,80,000 shareholders को pro-rata allot कर दिया जाए तो pro-rata यानि rational हमने allot कर दिया है जिन्होंने 40 shares मांगे है उन्हें 48 shares दिये गए है तो देखे अब हमारे पास यहाँ पर भी कोई balance नहीं बचा और यहाँ पर भी कोई balance नहीं बचा है तो यह एक working note हमें ध्यान में रखना होगा एक तरह से हमारे पूरे knowledge के लिए की question में किस तरह से allotment किया गया है लेकिन हाँ call in advance यहाँ पर मैं देख रही हूँ 1,000 shareholders है 1,000 shareholders ने call in advance है और इन्होंने अपना advance दिया है allotment पर जो की first call से related है इसी तरह से मैं बात करूँ तो area भी हुआ है 1,000 shareholders है जिनका area हुआ है और इन्होंने second call पर area किया है इसी तरह से 2,000 shareholders है जिन्होंने भी area किया है first call और second call पर और एक 400 shareholder और है जिन्होंने भी area किया है और यह area किया है second call पर finally यह जितने भी area share है यानि 3,400 shares है इनका four feature हमें कर लेना है तो guys कुछ इस तरह से हमारे पूरे question की report हमने तयार की है अब हमारे पास जितना भी काम करना है अब हमें general entry से related सारा काम यहाँ पर देखना होगा तो guys किस तरह से general entry होगी है पूरा question यहाँ पर एक report के तौर पर मैंने आपके सामने रख दिया है शुरू करते हैं आप यह दी general entry कर रहे हैं तो general entry को proper format से करिए proper date, particular amount proper column के साथ करिए मेरे पास थोड़ा space कम है इसलिए मैं इसे as usual बता रही हूँ तो देखिए सबसे पहले हमारे general entry होती है वो application received की होती है तो application received करिए application received की entry bank account debit to equity share application तो equity share application पर हमें received हुआ कितना amount received हुआ यह exactly, जो हम बात करेंगे 5,20,000 का यह 5,20,000 shares हमें received हुए है तो हम यहां पर 5,20,000 की ही िभात करेंगे 5,20,000 shares received हुए है और 3 रुपै की rate से received हुए है तो 3 रुपै की rate से यहां पर हमने receive कर लिया इस amount को और total जो amount हमने multiply करके मिल रहा है वो मुझे यहाँ पर मिल रहा है 15,60,000 का now guys 15,60,000 पर हमने first entry की है जो कि amount हमें received हुआ है second entry पर बात करते हैं second entry क्योंकि हमें जितनी जल्दी हो सके amount को refund कर देना चाहिए यहाँ पर एक refund दिया हुआ है तो इस refund पर ही मैं बात कर लेती हूँ हमारी second entry की यह refund है 40,000 shares का तो refund के लिए क्या entry करते हैं यदि receive के लिए हमने bank to equity share application किया है तो refund के लिए equity share application account debit to bank की entry आपको देनी होगी कितना amount refund करना है 40,000 हमारे पास shares है और इन 40,000 shares पर 3 रुपए की rate से हमें जो amount मिला है वो है 12,000 का 1,20,000 का sorry students now third entry हम करते हैं equity share applications को share capital में transfer करने की यानि जो हमारा amount पढ़ा हुआ है equity share application में फिलहाल इस equity share application की amount को हम transfer कर देते हैं equity share capital में तो equity share capital में हम transfer कर रहे हैं इस amount को तो कितनी amount transfer होनी चाहे है क्योंकि हमारे पास number of shares है 4,000 और 4,000 shares पर हम बात कर रहे हैं 3 रुपए की application money की तो यहाँ पर आपको साफ दिख रहा है कि हमें यहाँ पर 12,000 की amount जो है वो की हमें share capital में transfer करनी है अब देखें guys यहाँ अपना account आप match कर लीजिए 15,60,000 का हमारा यहाँ पर amount है 15,60,000 उसमें से 1,20,000 तो हमारा refund हो गया है amount और 12,000 का amount हमारा share capital में set up हो गया है तो चितना भी amount हमारा पास बचा है वो excess amount है और इस excess amount के लिए आप सभी अच्छे से जानते हैं कि हम इसे allotment पर settle down करेंगे तो देखते हैं आगे क्या चलता है 4th entry हम दे रहे हैं 4th entry कुछ इस तरह से allotment due करना है हमें देखे allotment के लिए मैं आपको condition बता दू कि 4.50 पैसे पर allotment किया जा रहा है धाई रुपय का तो हमारा allotment का share capital का amount रहेगा और 2 रुपय हमारा security premium जो कि इसमें शामिल है तो देखे उस से related entry करते हैं हम equity share allotment account debit to equity share capital to security premium किस तरह से amount यहां calculate की जाएगी देखे equity share capital में जैसा मैंने कहा कि 5.50 रुपय आएंगे तो 5.50 रुपय के हिसाब से 4,000,000 multiply by 5.50 अपने calculator को on करिये और जहां तक मैं देख रही हूँ 4,000,000 को यदि 5.50 रुपय से multiply कर लेते हैं तो यह 10.000,000 का amount बनता है तो 10 लाख रुपए हमारा equity share capital में हुआ है और security premium 2 रुपए के हिसाब से यानि 8 लाख तो total equity share allotment जो हमारा रहा है वो 18 लाख का होगा ओके गाइस अब हम बात करेंगे क्योंकि हमारा allotment due कर दिया है हमने allotment हमने public से मांग लिया है तो अब हमारी बारी है कि अब हम इस allotment से related adjustments करें देखिए हमारे पास कुछ access amount यहाँ पर पड़ा हुआ है उस access amount को हमें यहाँ पर settle down करना होगा तो देखिए access amount के लिए हम entry करते हैं equity share application से amount हम equity share allotment में लेकर आते हैं तो equity share allotment में हम amount लेकर आ रहे हैं और कितना amount हमारे पास access है एक बार calculation हम कर ही लेते हैं 15,60,000 हमारे पास total amount received हुआ था जब application हमने received की थी उसमें से 1,20,000 तो हमने refund कर दिये हैं और साथ ही में हमारे पास 12,00,000 जो की है application पर settle down हो गया है तो देखिए guys कितना amount आ रहा है और यह amount बनता है 2,40,000 का ओके fine तो इस तरह से हमने access amount का भी settlement यहाँ पर कर दिया है now अब allotment को receive करें allotment receive करना मतलब bank account debit to equity share allotment now guys मैं यहाँ जो देख रही हूँ हमारी report जो बनी है उसमें allotment पर एक first call का advance भी है तो इस advance के लिए भी हम general entry कर लेते हैं और advance के लिए general entry करनी है तो वो हमारा बनता है bank account debit to call in advance तो call in advance हमें यहाँ पर देना होगा call in advance के लिए general entry हम उप कर लेते हैं call in advance में कितना amount आने वाला है देगे 1000 रुपए के shareholders हैं जिन्होंने advance दिया है और यह आना चाहिए इन्होंने first call का advance दिया है यहाँ तो first call का advance दिया है यानी 1000 multiply by 2.5 it's simple 2500 now अब कितना amount हमें allotment पर receive हो रहा है तो देखे हमें 18,00,000 रुपए का amount हमने due किया था 18,00,000 के amount जो due किया था उसमें से 2,40,000 रुपए तो हमारे पास excess amount settled होगी तो यहाँ पर हमारे पास जो remaining amount बचा है 18,00,000 माइनस 2,40,000 तो इस तरह से अब जो amount में देख रही हूँ वो है 15,60,000 का तो guys 15,60,000 और 2,500 यह amount जो मिलकर बनता है वो मेरे पास बनता है 15,62,500 तो इस तरह से allotment पर हमने काम कर लिया है किसी तरह का allotment पर कोई area दिया हुआ नहीं है तो यह हमारे लिए थोड़ा आसान हो गया है allotment की amount को calculate करना तो यहाँ पर अब मैं बात करूंगी अगली general entry की जो की first call और second calls related होगी आशा है आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आई होगी आप चाहें तो मेरे वीडियो को pause करके उपर की सारी बातों को फिर से देख सकते हैं समझ सकते हैं मैं next entry की बात कर रही हूँ जो की मेरी seventh entry है और वो entry कुछ इस तरह से कि अब मुझे first call को due करना है तो first call due करना है तो मेरे लिए entry होती है equity share first call to equity share capital तो देखिए यहाँ पर कितना first call का amount है जो मैं देख रही हूँ कि first call धाई रुपै की है तो इस धाई रुपै के shares के लिए चार लाख के लिए यहाँ पर चार लाख into धाई तो यह मेरे पास जो amount बन रहा है वो 10 लाख का बन रहा है तो यहाँ पर guys 10 लाख रुपै यह 10 लाख हुआ है तो 10 लाख कहां से आये है चार लाख multiplied by 2.50 तो इस तरह से हमने public से first call का amount मांग लिया है due कर दिया है अब देखिए first call पर कितना amount चुकाया गया है लेकिन उससे पहले हम entry करते हैं हम advance हमारा यहाँ पर उसे settle कर लेते हैं यहाँ पर 10,000 के लिए call in advance हमने create किया है और यह first call के लिए ही है तो हमें यहाँ पर settle करना होगा call in advance की amount को भी लेकर आते है call in advance account debit to equity share first call first call में हमने इस advance की amount को settle down कर दिया है और यह advance क्योंकि हम अच्छे से जानते हैं कि 2500 का है तो हम डिरेक्ली यहाँ पर 2500 का amount लिख देते हैं now call in advance के amount को settle करने के बाद यानि 10,000,000 में से 2,500 रुपए तो हमारे advance के settle हो गए है अब amount receive कर यह देखिए bank में amount हम receive कर रहे है bank account debit to equity share first call और अब आपको अच्छे से पता है कि यहाँ पर first call पर area भी हुआ है देखिए first call पर जो area है वो यह रहा तो first call का area हुआ है केवल 2000 shareholders हैं जिन्होंने first call पर area दिया है तो यहाँ पर हमारा जो area हुआ है 2000 into 2.50 पैसे के हिसाब से 5000 रुपए का area है तो अब देखिए कितना amount हमें bank में received हो रहा है 10,000,000 में से 500,000 माइनस कीजिए और 500,000 माइनस करने के बाद अब 5000 का amount भी माइनस कर लीजिए मैं जिस तरह से अपने calculator पर देख रही हूँ मुझे जो amount यहाँ पर मिल रहा है वो है 9,92,500 रुपीज का तो 9,92,500 रुपए हमें यहाँ पर first call के सम्मंद में मिले हैं तो इस first call के सम्मंद में जो amount मुझे मिली है उसको हमने account में ले लिया इसी तरह से अब बात करते हैं हम अगली general entry की जो की second call से related है इस second call से related जो general entry है वो same जो की first call से related हमने सारा काम कर लिया है तो अब हमारा second call थोड़ा आसान हो जाता है equity share second call to equity share capital now second call पर कितना amount मिलना चाहिए आप देख रहे हैं चार लाग हमारे पास shares है चार लाग shares पर हम दो रुपे के हिसाब से बात करेंगे तो यहाँ पर आट लाग का amount मुझे यहाँ पर देना पड़ेगा तो यह आट लाग का amount हमने second call पर due किया है let's see guys अब कितना amount हमें यहाँ पर मिला है यह हम 11th entry से पता लगाएंगे कितना amount मिल रहा है तो entry हमारी होगी amount receive करने की bank account debit to equity share second call कितना amount मिल रहा है लेकिन उससे पहले देखे second call पर area कितना हुआ है देखे second call पर हम देख रहे है 1000 shareholders है उन्होंने भी area किया है 2000 shareholders है उन्होंने भी area किया है साथ में 400 shares holder है उन्होंने भी area किया है तो guys total 3400 shares ऐसे हैं जिन्होंने area किया है तो चल यह area के लिए amount हम calculate कर लेते हैं 3400 multiplied by क्योंकि 2 रुपए की हमारी amount है second call की तो ऐसी condition में हमारे पास जो amount मिलता है वो 6800 तो guys simple 8 lakh का amount हमें चाहिए था उसमें से 6800 का amount हमारे पास नहीं आया है तो minus कर लीजिए और जो amount हमें मिला है वो है 7,93,200 I hope आप अपने calculator साथ में चला रहे होंगे तो इस तरह से हमारे पास जो entry बनते है जो हमारा amount बनता है वो 7,93,200 का है तो guys इस तरह से सारी entry हमने issue से related complete कर ली है लेकिन हमारे पास आज एक concept और है जिस पर हम specially बात करना चाह रहे हैं और वो concept है four feature का देखे four feature करना है तो four feature के लिए हमें पहले ध्यान देना होगा आपने वेरे वीडियो को go through जरूर करें और उसमें देखें कि four feature से related क्या concept है तो four feature के concept कुछ इस तरह से है कि यदि हमें पहले देखना होगा कि इन पर premium का payment हुआ है या नहीं हुआ है ऐसे four feature share है 3400 share है इन पर हमारा premium का payment हुआ है क्या तो देखिए हमने यहां पर किसी तरह से allotment का किसी तरह का हमने कोई area हुआ नहीं है तो allotments related कोई area हुआ नहीं है मतलब हमने premium का payment कर दिया है तो यह चीज हमारी clear हो चुकी है कि यहां जो हमने प्रशन लिया है उसमें premium का payment हो चुका है क्योंकि allotment पर कोई area है ही नहीं अब allotment पर area है ही नहीं तो simply हमें जो four features related entry देनी है वो premium को बिना consider करते हुए देनी है premium को consider करना ही नहीं है अब हमारा जो share जो की बारा रुपे का है जिसमें 10 रुपे का तो हमारा share price है और 2 रुपे का हमारा premium है तो guys यहां पर इस premium को बिना consider करते हुए हमें entry करनी होगी लेकिन मैंने जैसा कि आपको बता रखा है कि यदि premium पर हमें किसी तरह का कोई area हुआ है तो premium को consider करते हुए आपको four feature के लिए entry देनी है तो guys देखते हैं यहां पर क्योंकि premium का किसी तरह का कोई issue है ही नहीं तो हम यहां पर four feature के लिए entry लेते हैं हमारी जो four feature के लिए entry होगी share capital account debit two area'd call area'd call कौन कौन सी है क्योंकि allotment पर कोई area है नहीं application पर कोई area होता ही नहीं है क्योंकि कोई भी shareholder जब अपना application deposit करता है तो उसको application money का payment करना ही होता है इसलिए कभी भी इस chapter में आपसे पूछा जाए कहा जाए तो यह ध्यान रखी application पर area होता ही नहीं है yes allotment पर area हो सकता है लेकिन हमारे इस प्रश्ण में allotment पर कोई area नहीं है तो area amount जो है हमारी वो first call पर है और two second call पर है now guys अब यदि हमारे पास यदि area मिल चुका है लेकिन कुछ राशी का payment इन 3400 shares पर हुआ है तो यह जो payment amount आएगा उसे हम four feature से लिखेंगे yes ओके तो हमने यह four feature account create कर दिया है और share capital account करना है हमें debit क्योंकि reverse entry दे रहे हैं और 3400 shares पर है क्योंकि premium नहीं है guys मैं फिर आप से बात कर रही हूँ कि यदि हमारे पास premium नहीं है तो हम 10 रुपे पर ही consider करेंगे यदि premium होता तो हम यहाँ पर 12 रुपे पर इसे consider करते और साथ मैं security premium को भी reverse entry देते तो इस तरह से हमारा जो amount हो रहा है वो जैसा कि मैं देख रही हूँ 34000 का हो रहा है now first call की बात करें तो first call हमारे पास है जो हमने area किया था देखिए first call का area मैं यहाँ पर देख रही हूँ इसलिए मैंने area को separately calculate कर लिया था ताकि हमें for feature की entry में किसी तरह की कोई समस्या ना हो जो यहाँ पर 2000 shares है 2000 shares पर 2.50 पैसे की दर से 5000 का amount जो की है first call में area हुआ है इसी तरह से second call में जो area हुआ है यहीं पर हम देख लेते हैं 6800 का हमारे पास 3400 shares ने area किया था और 2.00 की दर से area किया था तो 6800 रुपए हमें यहाँ पर मिल गए है अब गाईस अब या तो आप इसे for feature में कितना amount आया है balancing figure ले ले तो balancing figure हम देख रहे हैं 34,000 में 5000 माइनस करें 6800 रुपए माइनस करें तो अब हमारा balancing figure जो बता रहा है वो 22,200 रुपीज का बता रहा है तो गाईस जितना हमें कहा गया है कि for feature तक का हमें entry करना है तो for feature तक की बात हमने आपके सामने रखी है एक बार पूरी question को मैं अच्छे से वापस आपको explain कर देती हूं ताकि कहीं कोई point आपको छूटा है तो हम यहाँ पर clear कर ले guys question में हमारे पास information है मैं अपना pen का color change कर लेती हूँ okay ताकि आपको अच्छे से और समझ में आ जाएगा question की information हमारे पास कुछ इस तरह से है कि हमने 10 रुपे वाले 4 लाग shares issue किये है 2 रुपे premium के साथ issue किये है application पर 3 रुपे allotment पर 4 रुपे 50 पैसे और first call पर 5 रुपे और second call पर 2 रुपे मांगे गए है कुल मिला कर 12 रुपे का हमारा ये पूरा bifurcation है आपको जब allotment के लिए देखना है तो आपको applied shares कितने हैं ये देखना है और हमें जितने shares allot करने हैं उसे देखना है तो guys हमारे पास जो question में information है उसमें कहा गया है कि 5,20,000 share received हुए है और हमारे पास 4,000 share ही है तो ऐसी condition में हमें जो बात करनी है वो ये कि 40,000 share को तो हम refund कर रहे हैं तो हमने या refund कर दिया बाकी बच्चे हमारे पास 4,80,000 share और यहाँ पर 4,000 share हैं तो ऐसी condition में 4,80,000 को 4,00,000 दे दिया जाए यह हमारे question में कहा गया है तो हमने यहाँ पर complete एक report तयार कर ली है जो आपको question को solve करने से पहले एक working note में कर लेनी चाहिए I suggest because इससे question करना बहुत आसान हो जाता है हमारे पास यह चीज़े मालूम हो जाती है कि हमें किस तरह से काम करना है Now, 1,000 shareholders ऐसे हैं जिन पर call in advance है यानि advance के लिए हमें settlement करना है First call का advance उन्होंने allotment पर दे दिया है जिसके लिए हमने general entry की है Now, area के लिए आपको कहा गया है कि 1000 shareholders हैं जिनोंने second call पर area किया है और 2000 shareholders है जिनोंने first call और second call पर area किया है और 400 shareholders है जिनोंने second call पर area किया है आपको question में कहा गया है कि इन सारे ही 3400 shares का four feature कर लिया जाए तो हम four feature कर लेंगे complete question कुछ इस तरह से है मैं वापस इसको अच्छे से explain कर देती हूँ सबसे पहले हम application receive करने की entry करते हैं guys तो application को received करें bank account, debit to equity share application कितनी application received हुई यह जो first entry होती है students ध्यान रखिएगा हमेशा हमारे पास जितने number of share हमें received हुए है उससे related हो रही है क्योंकि आप एक company की book में entry कर रहे है तो company की book की entry कुछ इस तरह से होगी कि 5,20,000 shares हमें received हुए है 3 रुपए की rate है हमारी application की तो total हमारे पास 15,60,000 रुपए 15,60,000 रुपए का हमारा total amount जो की application पर receive हो गया है now next हम जो entry करेंगे वो refund की entry करते हैं कई बार students refund की entry बाद में करते हैं share capital में transfer की entry पहले करते हैं तो वो भी सही है कोई issue नहीं है तो हम पहले यहाँ पर refund की entry ले रहे हैं क्योंकि जितना जो भी पैसा company के पास पढ़ा हुआ है उसे जितना जल्दी लोटा दिया जाए उतना सही है इसलिए date of refund के साथ हम यहाँ पर entry करेंगे equity share application to bank 40,000 shares हमें refund करने हैं तो 40,000 shares into 3 रुपीज की rate से 1,20,000 का refund हमने कर दिया now अब equity share application को equity share capital में transfer करने की entry दीजिए तो equity share application account debit to equity share capital कितना amount transfer करना है क्योंकि 4,000,000 shares हमारे पास simply 3 रुपीज की rate है तो 12,000,000 का amount हमें transfer करना ही है guys access के लिए मैंने आपको बताया 15,60,000 minus 12,000 1,20,000 minus 12,000 तो यह हमारा access जो हमने settle किया है वो यहाँ पर किया भी है 2,40,000 का now allotment को due करते है allotment जो की premium के साथ है equity share allotment to equity share capital to security premium क्योंकि allotment हमारे पास 1,5-4 रुपए का है जो की हम देख रहे है 1,5-4 रुपए की amount है हमारे पास तो 1,5-4 amount 4,000,000 multiply by 1,5-4 रुपए तो आप अपने calculator को चलाई है और अब जो amount मिल रहा है वो 18,000,000 का मिल रहा है equity share capital 1,5 रुपए का हमारा equity share allotment का है तो इसलिए 1,5 रुपए multiply by 4,000,000 share 10,000,000 का amount और इसी तरह से security premium जो है वो 8,000,000 का हमने 2 रुपए के हिसाब से create किया access के लिए मैं बात करी चुकी हूँ equity share application to equity share allotment 2,4,000 रुपए से allotment को receive करें allotment receive करने से पहले call in advance के लिए entry जरूर देख ले call in advance के लिए entry आप देखें 2,500 रुपए का advance हमें मिल रहा है 1,000 shares हैं हमारे पास 1,5 रुपए की rate है first call की तो 1,5,000 रुपए हमें advance मिल गए है remaining हमें कितना amount जो allotment पर मिलना है वो 18,000,000 देखी 18,000,000 में से यदि हम access amount 2,40,000 का settlement कर ले तो हमें जो amount मिलना है वो 15,60,000 का है तो guys यह allotment तक का का काम हमने पूरा किया now first call की बात करें तो first call हमने due किया 1,000,000 रुपए से हमने call in advance का settlement किया call in advance to first call 2,500,000 रुपए का और first call receive किया first call में हमें area मिला है 2,000 shares का तो इस area के amount को adjust करते हुए 10,000,000 में से 5,000 का area और 2,500,000 का advance minus करने के बाद हमें जो amount मिला है 99,92,500 रुपए यानि 9,92,500 second call को due करिए second call receive करिए now finally अब हमारे पास entry बसती है four feature की तो guys four feature करने के लिए हमारी entry share capital account debit two first call, two second call क्योंकि इसी पे area हुआ है और two four feature यहां दिया जाएगा तो यहां पर share capital 34,000 का ही बनेगा क्योंकि area का payment हमने कर दिया है तो 10 से ही multiply किया गया है क्योंकि सारा amount मांग भी लिया है first call पर हमारा area 5,000 का second call पर area 6,800 का तो balancing figure हमारी बात हो जाएगी 22,200 रुपाई की इस तरह से guys हमारी total four feature तक की entry complete हुई so thank you guys thank you so much